अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम Design Attributes देखेंगे किताबों के, जो कि हम सेलेक्ट करने जा रहे हैं दो से लेके चार साल तक के बच्चों के लिए। और हम ये देखेंगे कि किताब के Design Attribute में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए कि दो से चार साल तक के बच्चे जो हैं वो उन्हें बेहतरीन तरीके से पढ़ सकें, उन्हें एंजॉय कर सकें और उनसे अपनी रिलेशनशिप बिल्डिंग कर सकें। हमें एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि जब हम बच्चों को लिटरेचर इंट्रोड्यूस करवा रहे होते हैं तो लिटरेचर का एक बहुत अहम पर्पज़ है उनकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट और Linguistic डेवलपमेंट, ताकि वो सीखें क्या सोचना, थिंक ओवर करना, चीज़ों को रिकग्नाइज़ करना, चीज़ों के दरमियान एसोसिएशंस को फाइंड आउट करना, और उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट हो जिसके अंदर उनकी सेंटेंस कंस्ट्रक्शन है, उनकी वोकैबुलरी का बढ़ना है, वो अपनी बातों को एक्सप्रेस करना सीखते हैं लिटरेचर की किताबों से और दूसरों की बातों को समझना सीखते हैं। सो, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि दो से लेकर चार साल तक के जो बच्चे हैं हमारे पास मौजूद हैं, उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंटल एस्पेक्ट क्या है, क्या चीज़ें हैं जो बच्चों की थिंकिंग को ट्रिगर कर सकती हैं। सबसे पहले तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि ये बच्चे को जब हम किताब देते हैं तो इस किताब के वर्क को बार बार पलटता है, तमाम विजुअल्स को देखता है। वो ये देखता है कि इस किताब में जो पहले सफ़े पे ये विजुअल है, इसकी दूसरे सफ़े पे विजुअल से क्या ताल्लुक़ है। विजुअल का मतलब है कैरेक्टर से क्या ताल्लुक़ है। कभी आगे जाता है, कभी पीछे जाता है, कभी आपसे बात करता है, पूछता है कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, और आपस के ताल्लुकात जो उन कैरेक्टर्स के अंदर मौजूद होते हैं, जो रिलेशनशिप होता है, उसे एक्सप्लोर करना बहुत अच्छी तरीके से जानता है और वो सोचता है कि इस किताब में इन कैरेक्टर्स के दरमियान क्या रिलेशनशिप मौजूद है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं वो ये देखने जा रहे हैं कि बच्चा ना सिर्फ विजुअल को देखे बल्कि उसे टच करे, उसको फील भी करे, उसको मज़ा आए किताब को देखने में। अगला कॉग्निटिव एस्पेक्ट ये है कि डेफिनेटली दो से चार साल का बच्चा स्कूल में एंटर होने वाला है। अब नोइंग, रिकग्नाइजिंग और लर्निंग जो है वो उसका पार्ट ऑफ लाइफ है। और ये जो पार्ट ऑफ लाइफ है ये सिर्फ एकेडमिक नहीं है बल्कि सोशल भी है। वहाँ भी बच्चा जानना चाहता है, चीज़ों को रिकग्नाइज़ करना चाहता है, सीखना चाहता है। वो ये देखता है कि कैरेक्टर्स के दरमियान और कहानी में क्या एसोसिएशन मौजूद है, जो विजुअल्स उसे नज़र आ रही हैं उनके दरमियान क्या ताल्लुक़ मौजूद है, क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, क्या डिफरेंसेस हैं, और ये सब की सब चीज़ें, सिमिलैरिटीज़, एसोसिएशन, डिफरेंसेस उसकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट का हिस्सा है। अगली चीज़ जो वो अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, relationship between the visual and the real objects. जो वो किताबों में विजुअल दिख रहा है और हकीकत में वो ऑब्जेक्ट नज़र आ रहे हैं, उनके दरमियान एसोसिएशन और रिलेशनशिप को सोचना शुरू करता है, देखना शुरू करता है, अंडरस्टैंड करना शुरू करता है। वो एग्जामिन करता है जो विजुअल किताबों के अंदर मौजूद होते हैं उनकी तमाम डिटेल्स को, और वो जानना चाहता है कि ये सब क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है या इस तरह क्यों रिप्रेजेंट किए गए हैं, और ये तमाम चीज़ें क्या हैं, सोच।
और ये चीज़ें किस चीज़ को ट्रिगर कर रही हैं? इमेजिनेशन को। सो, ये उसकी कॉग्निटिव एस्पेक्ट है, इसलिए उसकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट को या उसकी थिंकिंग कैपेबिलिटीज़ को शार्प करने के लिए हमें किताबों के अंदर ऐसी क्वालिटीज़ चाहिए जिससे बच्चे को आप जो किताब में मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं बच्चा उसे देखे और उसे क्लियरली रिसीव कर ले, समझ ले, और आप जो उसे बताना चाह रहे हैं वो मैसेज उसे क्लियरली कन्वे हो जाए, ना कि वो कन्फ्यूजन का शिकार हो जाए। सो रिसेप्शन जो है, जो आप उसको कन्वे करना चाह रहे हैं, उसका प्रॉपर रिसेप्शन एक कॉग्निशन का बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अगला डेवलपमेंटल एस्पेक्ट हमारे सामने जो मौजूद है वो है Linguistic का। अब इस उम्र का बच्चा कॉग्निटिवली लिंग्विस्टिकली डेवलप भी कर रहा है और वो अपनी तमाम बातें जो हैं वो शेयर भी करता है, और जो कहानी की किताब में देख रहा है, विजुअल्स को देख रहा है, वो उनके बारे में हंसता भी है, बताता भी है, कह के भी लगाता है और अपनी इमेजिनेशन से जुमले भी बना के उन्हें एक्सप्लेन करता है। बच्चों का दो से चार साल का हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन बहुत परफेक्ट डेवलप हो चुका होता है। वो खुद से खाना खाने लग जाते हैं, अपने जूतों के लेसेस बंद करने लग जाते हैं, किताबों को बैग में रख सकते हैं, निकाल सकते हैं। सो, उनकी विजुअल एक्टिविटी जो है वो बहुत बेहतर हो चुकी होती है और वो किताबों को अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। सो, इस एस्पेक्ट के लिए अब जब हम किताबें बच्चों को देते हैं तो उसके अंदर ऐसे विजुअल होने चाहिए जिसके विजुअल जो हैं वो बच्चे लिंग्विस्टिकली उसको एक्सप्लेन कर सकें और उनकी लैंग्वेज स्किल्स उसके थ्रू डेवलप हो सकें। नंबर टू, जो विजुअल होती हैं हमारी इलस्ट्रेटेड बुक में, वो बच्चों को अट्रैक्ट करेंगी तो बच्चे उसके बारे में सोचेंगे। सो अट्रैक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है हमारी Linguistic डेवलपमेंट में बच्चों को किताबें देते हुए। अगली चीज़ ये आती है कि जब बच्चे किताबों के विजुअल्स को देखते हैं, उनके पेजेस को बार बार पलटते हैं, बार बार वापस आते हैं, उनको रिकग्नाइज़ करते हैं इमेजेस को, और उन बुक्स में से जो कैरेक्टर्स होते हैं वो उनको ड्रॉ करते हैं, आ, उनके ऊपर पोएम्स बनाते हैं, उन कैरेक्टर से बातें करते हैं। ये आम चीज़ें हैं जो उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट में उनको फैसिलिटेट करती हैं। सो, अब बच्चे सिर्फ विजुअल्स देख नहीं रहे, उन्हें डिस्कस भी कर रहे हैं। सो, कुछ ऐसी क्वालिटी ज़रूर होती है किताबों में और होनी चाहिए कि वो उनकी कॉग्निटिव और Linguistic डेवलपमेंट दोनों को सपोर्ट कर सके। ये उनकी एज का बहुत ही इम्पॉर्टेंट एट्रीब्यूट है। सो, आगे क्या होगा वो हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।